स्ट्रक्चर ऑफ नेफ्रॉन देखते हैं। आज हमें देखना है अबाउट 1.2 मिलियन नेफ्रॉन पर किडनी में, मतलब बहुत सारा नेफ्रॉन है। चलिए एक नेफ्रॉन को बाहर निकालिए और उसका हम लोग स्ट्रक्चर देखते हैं। आप स्ट्रक्चर अगर देखोगे देखोगे यहाँ पे आपको एफरेंट आर्टेरियोल दिखेगा जो कि वाइडर है in comparison to efferent arteriole, और एफरेंट आर्टेरियोल के डिवीजन से, एफरेंट आर्टेरियोल के डिवीजन से ही बनता है टफ्ट ऑफ कैपिलरीज, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, ग्लोमेरुलस। Now ये ग्लोमेरुलस से फ्लूइड फिल्टर होता है और एक कप लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जिसको हम लोग बोलते हैं बॉमेंस कैप्सूल। Now ये बॉमेंस कैप्सूल जो आप देख रहे हो, जो बॉमेंस कैप्सूल आप देख रहे हो, इस कंटिन्यू होता है ट्यूब्यूल्स में, ओके, जिसको हम लोग रीनल ट्यूब्यूल्स बोलते हैं। तीन पार्ट में डिवाइडेड है। प्रॉक्सिमली जो कन्वोल्यूटेड स्ट्रक्चर बना रहा है, घुमावदार स्ट्रक्चर बना रहा है, उसको हम लोग बोलेंगे प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। क्या बोलेंगे स्टूडेंट्स? Proximal convoluted tubule. फिर वो देखिए कंटिन्यूस होता है यू शेप स्ट्रक्चर पे हेयर पिन लूप जैसा स्ट्रक्चर बनाता है, उसको हम लोग बोलते हैं लूप ऑफ हेनले। क्या बोलेंगे? Loop of Henle. फिर वो देखिए फर्दर कंटिन्यू होता है, फिर वहां पे थोड़ा सा कॉइल्ड स्ट्रक्चर बनाता है जिसको हम लोग बोलते हैं डीसीटी, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, और फिर फाइनली वो ओपन हो जाता है कलेक्टिंग डक्ट में। ना ये इफरेंट आर्टेरियोल देखिए, इफरेंट आर्टेरियोल डिवीजन करके बार बार डिवाइड करके पूरा पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज बना दिया है, that means blood vessels का जाल बना दिया है, क्योंकि ट्यूब्यूल्स के चारों तरफ है, पेरीफेरी में है, इसीलिए इसको कंप्लीट लेक्चर देखने के लिए आपको डाउनलोड करना है neetpedia app. neetpedia app Google Play Store पे अवेलेबल है। इंस्टॉल करने के बाद वहां से डाउनलोड जब आप कर लोगे, इंस्टॉल करने के बाद वहां पे आपको लॉगिन पेज आएगा। आप अपने जीमेल के थ्रू या फेसबुक के थ्रू दोनों ही चीज़ों से आप लॉगिन कर सकते हो, ठीक है। फिर वहां पे कुछ नेसेसरी डिटेल्स मांगेगी, आपको भर देना, आपका ऐप चालू हो जाएगा। ऐप चालू होने के बाद आपको लर्न ऑप्शन में जाना है। लर्न ऑप्शन में आप जाओगे, क्लिक करोगे, वहां पे आपको एनसीईआरटी बेस्ड लेक्चर्स मिल जाएंगे, ओके। वो एक ट्रायल वर्जन है, उसमें हमारा सारा टेस्ट सीरीज जो है सभी बच्चों के लिए फ्री है, ओके। और टेस्ट का शेड्यूल कैसा है जानने के लिए आपको एक वीक पहले ही आपको बता दिया जाता है टेस्ट कब होने वाला है और किस टॉपिक पे होने वाला है, और उसकी जानकारी के लिए आप हमारे ग्रुप में जुड़ सकते हैं। ग्रुप ज्वाइन करने के लिए जो व्हाट्सएप पे ग्रुप है उसका नंबर है eight four eight two zero seven eight four double zero. Definition क्या हो गया? हम लोग डिटेल स्ट्रक्चर ऑफ नेफ्रॉन पढ़ने जा रहे हैं। आपको डेफिनेशन पता है, पहले हम लोग नेफ्रॉन यहाँ लिख लेते हैं। यस, हम लोग आज क्या डिस्कस कर रहे हैं, नेफ्रॉन। तो नेफ्रॉन का आपको डेफिनेशन पता है, यस, ऑलरेडी मैं बता चुका हूं आपको। यस, इसका डेफिनेशन क्या है बोलिए। Yes, structural and structural and functional unit of functional unit of kidney. It is structural and functional unit of, it is structural and functional unit of kidney. क्या है ये? Structural and functional unit of kidney है। नाउ कहने का मतलब समझिए, किडनी का जो चीफ कंपोजिशन है, जो मेजर कंपोजिशन है, वो किस चीज का बना हुआ है?
नेफ्रॉन का। मतलब बहुत सारे नेफ्रॉन मिलके, मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन मिलके किडनी का फॉर्मेशन करवा रहे हैं। यस, now functional unit कहने का मतलब है किडनी का फंक्शन क्या है? Urine formation. Kidney का फंक्शन क्या है? Urine formation. लेकिन नेफ्रॉन का भी फंक्शन क्या है? Urine formation. मतलब सारा ये नेफ्रॉन का काम ही क्या है? यूरिन का फॉर्म करना, अल्टीमेटली किडनी का भी। सर तो डिफरेंस क्या है दोनों को फंक्शन में? ठीक है, मान लीजिए एक नेफ्रॉन में 1 मिलियन है, ठीक है, 1.2 मिलियन नेफ्रॉन है मान लीजिए। तो अगर एक नेफ्रॉन 1 ड्रॉप ऑफ यूरिन बना रहा है तो पूरा किडनी कितना बनाएगा? 1.2 मिलियन ड्रॉप ऑफ यूरिन। समझ में आ रहा है? इसीलिए इसको बोलते हैं फंक्शनल यूनिट। चलिए इसका स्ट्रक्चर आपको मैं दिखाता हूं। ओके स्टूडेंट्स, आपको अगर ध्यान में होगा, अभी एनिमेशन में आपको मैंने दिखाया था, इस तरह से एक स्ट्रक्चर था, यस, जिसको आपने बॉमेंस कैप्सूल के नाम से जाना था। ओके, now फिर इस तरह से देखा था, एक कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल था। ओके, एक कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल था। बनाता हूं मैं डायग्राम ठीक से। तो, तो यस, इस तरह से ट्यूब था। फिर इस तरह से सर्कुलर हो गया था, कन्वोल्यूटेड हो गया था, घुमा घुमा स्ट्रक्चर था। फिर ये ऐसे निकला और फिर ये कलेक्टिंग डक्ट से जाके मिल गया। ठीक है, ध्यान में आ रहा है? इसी तरह से कुछ स्ट्रक्चर आपको मैंने बताया था अभी आपको थोड़ी देर पहले। Now students ये देखिए, जो स्ट्रक्चर आप ये देख रहे हो इसको हम लोग बोलते हैं, ये कप लाइक स्ट्रक्चर जो है, the cup like structure is known as Bowman's capsule. क्या बोलते हैं इसको? यस, बॉमेंस कैप्सूल। क्या हो गया? Bowman's capsule. Now, now अब देखिए बॉमेंस कैप्सूल, अब इस बॉमेंस कैप्सूल में, इस बॉमेंस कैप्सूल में, बॉमेंस कैप्सूल में इधर से आता है आर्टरी। यस, इस आर्टरी का नाम है अराइवल वाला जो है, ठीक है, ए फॉर अराइवल और ए फॉर एफरेंट। यस, इसको हम लोग बोलते हैं अफरेंट आर्टरियोल। क्या बोलेंगे इसको? अफरेंट आर्टरियोल। समझ में आया? नाउ, now अब ये जो अफरेंट आर्टरियोल है स्टूडेंट्स, ये जो है ये फर्दर डिवाइड करता है यहां पे कई ब्रांचेस में।
ठीक है, ब्रांचेस में डिवाइड कर गया और फिर यूनाइट करके इस तरह से बना दिया। इसको हम लोग बोलते हैं इफरेंट आर्टरियोल। ओके, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? इफरेंट आर्टरियोल। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इफरेंट आर्टरियोल। ठीक है, समझने की कोशिश करिए। नाउ यहाँ पे क्या है स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्या है, ये टफ्ट ऑफ कैपिलरीज है। ठीक है, यहाँ से ये डिवीजन किया और यहाँ से अगेन क्या हुआ, रीयूनाइट किया और ये बना दिया क्या है, टफ्ट ऑफ कैपिलरीज। इसको हम क्या बोलते हैं, कैपिलरीज का गुच्छा है, tuft of, tuft of capillaries. इसको क्या बोलते हैं, टफ्ट ऑफ कैपिलरीज। Now इसको स्टूडेंट, इस टफ्ट ऑफ कैपिलरीज को ही हम लोग ग्लोमेरुलस बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? ग्लोमेरुलस। बोलिए इसको क्या बोलेंगे? यस, ग्लोमेरुलस। ओके, क्या बोलेंगे इसको? ग्लोमेरुलस। ओके, now जरा आगे देखिए, ये आपने देखा ग्लोमेरुलस और ये आपने देखा क्या, Bowman's capsule. Now student, now students ये देखें, ये जो दोनों स्ट्रक्चर है, कौन सा, यस, यहां से यहां तक का, that means Bowman's capsule plus glomerulus plus glomerulus, इन दोनों को मिला के एक अलग स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन हो जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं मालपीजियन, मालपीजियन कॉर्पसल। अरे अभी आप बोलोगे सर अभी थोड़ी देर पहले हमने नाम सुना था इसका, यस वो आपने सुना था स्टूडेंट, क्या, मैल्पीजियन ट्यूब्यूल। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो देखें इसका एक और नाम है, इसको हम लोग रीनल कॉर्पस्कल्स के नाम से भी जानते हैं। यस, रीनल, रीनल कॉर्पस्कल भी बोलते हैं इसको, रीनल कॉर्पस्कल भी बोलते हैं। नाउ अब एक चीज आप समझने की कोशिश करिए, ये आपका हो गया बोमेन्स कैप्सूल प्लस ग्लोमेरुलस, दोनों को मिला के हमने दे दिया नाम क्या, मैल्पीजियन कॉर्पस्कल या रीनल कॉर्पस्कल, ये पूछा जाता है। नाउ अब ऑप्शन में आपको मैल्पीजियन ट्यूब्यूल भी रहता है। Yes, Malpighian, Malpighian tubule. Now ये मैल्पीजियन ट्यूब्यूल क्या है, ये students excretory organ of, yes, excretory organ of insects है। ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है। Yes, it is the excretory organ of the insects, ये एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ओके, now अब देखें ये जो टफ्ट ऑफ कैपिलरीज है, ठीक है, स्टूडेंट्स ये कैपिलरीज है ना। ये जो होता है, ये यहां से लेके यहां तक जो स्ट्रक्चर बना, यहां से लेके यहां तक जो स्ट्रक्चर बना, यहां से लेके जो यहां तक स्ट्रक्चर बना स्टूडेंट्स, इसको हम लोग बोल देते हैं yes filtration membrane, glomerular filtration membrane. इसका डिटेल स्ट्रक्चर अभी हम आगे थोड़ा सा देखेंगे। ओके, now थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं। यस, now अब देखें ये जो पाइप है, ये जो पाइप है, ठीक है, ये यहां से लेके ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हो बॉमेंस कैप्सूल, ये एक तरफ ओपन है। That means, that means अगर फ्लूइड का फिल्ट्रेशन होगा, फ्लूइड का फिल्ट्रेशन होगा, वो इसी डायरेक्शन में ट्रेवल करेगा। ओके, ना ये जो है, ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, ये यहां पे आके घुमावदार हो गया है, कॉन्वुलेटेड हो गया है, इसीलिए स्टूडेंट, स्टूडेंट हम लोग बोलते हैं इसको कॉन्वुलेटेड, कन्वुलेटेड ट्यूब्यूल। क्या बोलेंगे इसको? कन्वुलेटेड ट्यूब्यूल। लेकिन ये बॉमेंस कैप्सूल के पास है, that means Bowman capsule के प्रॉक्सिमल है, इसीलिए इसको नाम दे दिया proximal, proximal convoluted tubule. Now अब देखिए जब प्रॉक्सिमल है that means आप देख रहे हो यहां पे भी एक घुमावदार स्ट्रक्चर है। यस, यहां पे भी एक घुमावदार स्ट्रक्चर है स्टूडेंट्स, ये भी क्या हो गया? Yes, convoluted, convoluted tubule, convoluted tubule. लेकिन क्या प्रॉक्सिमल है? जी नहीं, ये डिस्टल है। So it is called as distal convoluted tubule. ये भी एग्जाम का आपका क्वेश्चन है। It is called as what? Distal convoluted tubule. ना ये स्ट्रक्चर जो देख रहे हो, ये स्ट्रक्चर देख रहे हो जो क्या होता है, हेयर पिन के जैसा होता है, ठीक है। बालों में जो हेयर पिन लगाते हैं वो भी क्या होता है, इसी तरह से होता है, ठीक है। Now this is called as hair pin loop, hair pin loop, या साइंटिस्ट के नाम पे इसका नाम और एक है हेनलेज लूप, या इसको लूप ऑफ हेनले भी बोलते हैं, ठीक है। ना लूप ऑफ हेनले का दो पार्ट है, लूप ऑफ हेनले का दो पार्ट है, एक यस डिसेंडिंग पार्ट और एक जो है स्टूडेंट्स, यहां पे देखिए लूप ऑफ हेनले में आपने देखा एक क्या है, यस नीचे की तरफ जा रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है, इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं यस दो लिम्ब है इसके पास, एक होगा यस डिसेंडिंग लिम्ब, ठीक है, और दूसरा जो है स्टूडेंट जो ऊपर की तरफ जा रहा है उसको हम लोग बोलेंगे ascending limb of loop of Henle, ascending limb of loop of Henle. Now इसी में देखिए इसी का एक थिक पोर्शन है, थिक पोर्शन है और एक थिन पोर्शन भी है, थिक पोर्शन और थिन पोर्शन ना। उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद देखिए क्या हो रहा है। ये देखिए, ये थिक पोर्शन अगेन कन्वर्ट हो गया क्या, कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, जिसको हम लोग बोलते हैं डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। और फिर ये जाके एक कॉमन चैनल में ओपन हो रहा है, जहां पे अलग-अलग नेफ्रॉन के, अलग-अलग नेफ्रॉन के, अलग-अलग नेफ्रॉन के कलेक्टिंग डक्ट आके, सॉरी, अलग-अलग नेफ्रॉन के डीसीटी आके ओपन हो रहे हैं, ठीक है। That means it is called as what, collecting duct, it is called as collecting duct. Okay, now students, now students आगे एक चीज और आपको दिखाना है मुझे यहां पे, जरा इसको हम नीचे की तरफ लाते हैं। ये अफरेंट आर्टेरियोल जो है, अफरेंट आर्टेरियोल जो है, अफरेंट आर्टेरियोल जो है वो ब्लड को यहां पे लाता है। यस, अफरेंट आर्टेरियोल ब्लड को यहां पे लाता है। कैसा ब्लड लाता है? That means waste containing. Yes, waste containing. यहां पे नाइट्रोजनस वेस्ट का कंसंट्रेशन ज्यादा होता है और ये इफरेंट आर्टेरियोल जो होता है ये इधर ब्लड को ले जाता है और यहां पे वेस्ट मटेरियल फिल्टर हो जाता है, वेस्ट मटेरियल यहां पे फिल्टर हो जाता है। That means it has less waste, it has less waste material. Now एक चीज और आप देखिए, इसका अगर आप डायमीटर देखोगे, ये ल्यूमेन देखोगे, ये मैंने थिक बनाया है और ये नैरो बनाया है। That means afferent arteriole has, afferent arteriole has wider lumen, wider lumen. ये एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, वाइडर ल्यूमेन कौन सा है? इफरेंट का क्या है? यस, नैरोवर होता है। इफरेंट जो होता है नैरोवर होता है, नैरो ल्यूमेन होता है, नैरो ल्यूमेन होता है, ठीक है। इतना चीज समझ में आया आपको? क्यों? क्योंकि यहां से ज्यादा पानी आएगा, यहां से कम पानी जाएगा, that means यहां पे एक प्रेशर जनरेट होगा और इसी प्रेशर से फिल्ट्रेशन होगा। यस भाई साहब, प्रेशर तो होता है, चाय आप छानते हो ना, वो चाय वाले को देखते हो ना, चाय छानता है इस तरह से, यस, प्रेशर क्रिएट करता है ग्लोमेरुलस, वही ग्लोमेरुलस वहां से फ्लूइड फिल्टर होता है, उसी तरह यहाँ पे होता है, लेकिन यहाँ प्रेशर कैसे जनरेट कर रहा है, यहाँ से ज्यादा ब्लड आ रहा है लेकिन यहाँ से कम आ रहा है और यहाँ पे प्रेशर का जनरेशन हो जा रहा है और उसी कारण फिल्ट्रेशन होता है। मैकेनिज्म ऑफ फिल्ट्रेशन मैं आगे भी बताऊंगा, थोड़ा सा भी और डिटेल स्ट्रक्चर हमको देखना है, ये इफरेंट आर्टेरियोल का फेट क्या होता है, ठीक है। तो जितना अभी तक मैंने पढ़ाया आपको एक बार हम फिर से पढ़ लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। यस, नेफ्रॉन क्या है? Structural and functional unit of kidney है। इसमें दो पार्ट है, देखो, एक क्या है अफरेंट आर्टेरियोल वाला आया, टफ्ट ऑफ कैपिलरीज बनाया जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, ग्लोमेरुलस। ये फिर एग्जिट किया in the form of efferent arteriole. Question क्या आएगा, कौन सा आता है, एफरेंट आता है, कौन सा जाता है, इफरेंट जाता है। आने वाले का ल्यूमेन कैसा होगा, वाइड, और इसका कैसा होगा, नैरो। ये एक क्वेश्चन आपका यहाँ पे दो तीन क्वेश्चन बन गया। ओके ना, ये जो ब्लाइंड ट्यूब आप देख रहे हो, एक तरफ ओपन है, एक तरफ ओपन है, इसको हम लोग बोलते हैं, इसको ब्लाइंड ट्यूब को बोलते हैं। वो सारे ट्यूब को हम लोग बायोलॉजी में ब्लाइंड ट्यूब बोलेंगे, जो एक तरफ ओपन होगा दूसरी तरफ खुला होगा। ये देखो एक तरफ ओपन है, दूसरी तरफ ये क्लोज है, और ये कप लाइक स्ट्रक्चर है, इसीलिए इसको हम लोग ने नाम दे दिया क्या, Bowman's capsule. Okay now Bowman's capsule और ग्लोमेरुलस को मिला के हमने क्या दे दिया, मैल्पीजियन कॉर्पसल या रीनल कॉर्पस्कल बोलते हैं। नाउ इस यहाँ पे डिफरेंशिएटिंग फीचर जो है क्या है, मैल्पीजियन ट्यूब्यूल, जो कि इंसेक्ट्स में पाया जाता है, जो कि एक्सक्रीटरी ऑर्गन ऑफ इंसेक्ट्स है। नाउ पहली बार जब ये घुमावदार स्ट्रक्चर बनाया, इसको हमने नाम दे दिया, this is called as proximal convoluted tubule. Okay, proximal convoluted tubule. फिर इसने, इसने क्या एक हेयर पिन की जैसा स्ट्रक्चर बना दिया, जिसको हमने नाम दे दिया लूप ऑफ हेनले और हेयर पिन लूप। ओके ना उसका एक थिक पोर्शन है, उसका दो पोर्शन हो गया, एक डिसेंडिंग पोर्शन और एक असेंडिंग पोर्शन। असेंडिंग पोर्शन जो है, असेंडिंग पोर्शन जो है उसमें दो पार्ट हो गया, थिन और थिक, थिन और थिक। और यहाँ पे घुमावदार स्ट्रक्चर है जिसको हम लोग बोल दिए convoluted tubule. Okay, distal convoluted tubule. और ये स्ट्रक्चर जो है, ये स्ट्रक्चर जो है यहाँ पे मिल गया जाके कलेक्टिंग डक्ट पे, कलेक्टिंग डक्ट पे, और कलेक्टिंग डक्ट में बहुत सारे नेफ्रॉन आके, बहुत सारे नेफ्रॉन आके ओपन हो रहे हैं, बहुत सारे नेफ्रॉन आके ओपन हो रहे हैं। ओके now अब हम थोड़ा सा और आगे स्ट्रक्चर देखते हैं, ये हटाते हैं यहां से। ओके now तो आपने देखा ये जो है क्या है, नैरोवर पोर्शन है, जिसको हम लोगों ने नाम दे दिया है क्या, इफरेंट आर्टेरियोल, जिसको हमने नाम दे दिया है क्या, इफरेंट आर्टेरियोल। ना ये इफरेंट आर्टेरियोल, ये efferent arteriole further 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 divide करता है। ये इफरेंट आर्टेरियोल जो होता है वो फर्दर डिवाइड करता है। ओके, ये इफरेंट आर्टेरियोल जो होता है फर्दर डिवाइड करता है। ओके ये इफरेंट आर्टेरियोल जो होता है फर्दर डिवाइड करता है। ओके, नाउ ये फर्दर डिवाइड करके, फर्दर डिवाइड करके, फर्दर डिवाइड करके इस तरह से ये जितने ट्यूब्यूल्स है इसके चारों तरफ एक स्ट्रक्चर बनाता है, एक कैपिलरी बनाता है। ओके, इस ट्यूब्यूल के चारों तरफ, that means इस ट्यूब्यूल के पेरीफेरी में ये कैपिलरीज रहते हैं। यस, ये जाके पेरीफेरी में इनके रहते हैं। That means इनको हम लोग किसके पेरीफेरी पे है, ये ट्यूब्यूल्स किसके पेरीफेरी पे है, यस ट्यूब्यूल्स के है। That means इसको हम लोग नाम दे सकते हैं पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज। बोलिए हाँ या ना, नाम दे सकते हैं कि नहीं, पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज, इसको हम नाम दे सकते हैं, yes peritubular capillaries, peritubular capillaries, peritubular capillaries. Now एक चीज और देखिए, ठीक है नाउ ये तो आपने देख लिया पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज, और ये कुछ इसी को फॉलो करते हैं, कुछ लूप ऑफ हेनले के पैरेलल वेसल्स बनते हैं, कुछ लूप ऑफ हेनले के पैरेलल कैपिलरीज बनते हैं। ओके, नाउ देखें ये क्या है, इरेक्ट है, इरेक्ट है इसीलिए इसके नाम पे वर्ड ऐड होता है रेक्टा। बायोलॉजी में रेक्टा मतलब होता है straight. Okay, now blood vessels है, ठीक है, ब्लड वेसल्स है, इसीलिए यहां पे टर्म दे दिया गया है vasa. Okay, so this is called as what, vasa recta. That means vasa recta also formed by the division of the efferent arteriole, by the division of the efferent arteriole, but it runs parallel to the loop of Henle. समझ में आ रहा भाई साहब ना? पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज के जो चारों तरफ है, जो पीसीटी के डीसीटी के चारों तरफ है, एकदम पैरेलल रन कर रहा है, फिर उसके क-, जिस तरह से उसमें घुमावदार है, उस तरह उसमें घुमावदार है, उसको हमने नाम दे दिया पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज। लेकिन जो लूप ऑफ हेनले के, लेकिन जो लूप ऑफ हेनले के पैरेलल है, जो लूप ऑफ हेनले के पैरेलल है, उसे हमने नाम दे दिया वासा रेक्टा। चूंकि, चूंकि लूप ऑफ हेनले जो इरेक्ट है, स्ट्रेट है, इसीलिए ब्लड वेसल्स जो है वासा रेक्टा भी स्ट्रेट है, इसीलिए उसका नाम पड़ा है क्या, vasa recta. Both are formed by the division of the efferent arteriole. ठीक है, नाउ आगे देखिए, ये अल्टीमेटली, ये अल्टीमेटली ये सारे जो हैं वासा रेक्टा, ये वासा रेक्टा पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज बाद में मिलके रीनल वेन का फॉर्मेशन करवाएंगे, रीनल वेन का फॉर्मेशन करवाएंगे। नाउ, नाउ स्टूडेंट्स एक बात मुझे बताइए आप, आपको पता है, आपको पता है, ये सब क्वेश्चंस हैं, आपको पता है यस आर्टेरियोल जो होता है, यस अफरेंट आर्टेरियोल जो बना है हमारा, एक मिनट मुझे स्टूडेंट थोड़ा टाइम दो, यहाँ पे मैं स्पेस थोड़ा खाली कर लेता हूं ताकि आपको मैं समझा सकूं।
ओके, नाउ आप देख रहे हो, आप देख रहे हो ये अफरेंट आर्टेरियोल जो बना है कैसे बना है, बताइए जरा आप। अफरेंट आर्टेरियोल कैसे बना है? आपने किडनी के हाइलम में देखा था, किडनी के हाइलम में देखा था क्या था? यस, रीनल आर्टरी था कि नहीं था? यस, किडनी के हाइलम में रीनल आर्टरी था। Yes, it is formed by the division of, division of renal artery. ध्यान में आ रहा है, it is formed due to the division of the renal artery. Now आपको पता था किडनी में क्या हुआ था, किडनी में क्या हुआ था, किडनी में क्या हुआ था, आर्टरी का एंट्री हुआ था और एक वेन बाहर की तरफ गया था। नाउ ये सारे, ये सारे स्ट्रक्चर मिलके बनाएँगे क्या? Renal vein, renal vein. That means आपको समझ में आ रहा है क्या जाल बिछा हुआ है, मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन में, मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन है, तो वहाँ पे क्या हुआ, आर्टरी जो रीनल आर्टरी जो एक आर्टरी थी वो कितने ब्रांचेस में डिवाइड किया होगा? यस, मिलियंस ब्रांचेस में डिवाइड किया होगा, तभी तो सारे नेफ्रॉन के पास अफरेंट आर्टेरियोल पहुँचा। बाद में millions of millions of peritubular capillary vasa recta मिलके अल्टीमेटली क्या बना देते हैं, रीनल वेन, एक रीनल वेन बाहर जाता है। So complex structure, okay, so complex structure है। नाउ चले, फिर आपने देखा, फिर आपने देखा ये आप जो स्ट्रक्चर देख रहे हो, यस, ये स्ट्रक्चर क्या है, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। इस प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल को अगर बाहर निकाल के स्ट्रेट करो तो आपको कुछ इस तरह से ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिखेगा। Now students ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा, यहाँ पे इसका एपिथेलियम होता है। यस, यहाँ पे इसका क्या होता है, एपिथेलियम। जस्ट जब आप इस एपिथेलियम को माइक्रोस्कोप से देखोगे आपको कुछ ऐसा ऐसा दिखेगा। यस, ये स्ट्रक्चर दिखेगा। Now students biology में इस एपिथेलियम को हम लोग बोलते हैं, एपिथेलियम को बोलते हैं सिलिएटेड क्यूबॉइडल एपिथेलियम। क्या बोलेंगे इसको? यस, सिलिएटेड क्यूबॉइडल एपिथेलियम। ध्यान रखिएगा, इसको मैं डिकोड कर रहा हूँ। सिलिएटेड क्यूबॉइडल एपिथेलियम कहाँ होता है? यस, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल पे नोट कर लीजिएगा, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में होता है, पीसीटी के पास होता है प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। Now इसका काम क्या होता है, देखिए इसको हम लोग क्यूबॉइडल एपिथेलियम क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये क्यूब के जैसा होता है, लेंथ ब्रेथ हाइट सब कुछ इक्वल होता है, लेंथ ब्रेथ हाइट इक्वल होता है, L equal to B equal to H, length breadth height सब कुछ इक्वल होता है, इसको क्यूबॉइडल बोलते हैं। Now brush क्यों बोलते हैं, क्योंकि ऊपर वाला एपिथेलियम जो कि ल्यूमेन को फेस कर रहा है, जो कि ल्यूमेन को फेस कर रहा है, ठीक है, आप देखो फिल्ट्रेट इस ट्यूब के थ्रू पास करेगा ना, यस, फिल्टर जब इस ट्यूब के थ्रू पास करेगा तो ये किसको फेस कर रहा है, यस, ल्यूमेन को फेस कर रहा है। तो जब फिल्ट्रेट होता है, जो ब्लड फिल्टर होता है, उसमें बहुत सारा, बहुत सारा स्टूडेंट्स एसेंशियल सब्सटेंस भी होता है। क्या होता है उसमें? बहुत सारा एसेंशियल सब्सटेंस भी होता है। वो जब फिल्टर होता है तो ये एपिथेलियम इसको एब्जॉर्ब करता है, ठीक है, ये एपिथेलियम इसको एब्जॉर्ब करता है। नाउ तो ये जो सीलिया जैसा स्ट्रक्चर बना, वो सीलिया जैसा स्ट्रक्चर बना, वो एब्जॉर्प्शन पे हेल्प करता है। कैसे करता है? Increase the surface area for the absorption. समझ में आ रहा है बेटा? यहाँ से ब्लड फिल्टर हुआ, ब्लड में एसेंशियल सब्सटेंस भी था, तो इस ट्यूब को मैंने यहाँ पे आपको एक बनाया, तो देखा यहाँ पे बहुत सारा सब्सटेंस, एसेंशियल सब्सटेंस था। उस एसेंशियल सब्सटेंस को, उस एसेंशियल सब्सटेंस को कौन एब्जॉर्ब करेगा? कौन एब्जॉर्ब करेगा? यस, ये करेगा कौन? Ciliated cuboidal epithelium. ये सिलिएटेड एरिया कैसे इंक्रीज कर रहा है एब्जॉर्प्शन? मान लो, मान लो ये एक मेम्ब्रेन है, ये एक मेम्ब्रेन है, यहाँ पे इस तरह से ट्रांसपोर्टर है। ट्रांसपोर्टर चीज तो पता होता है ना, जो ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है। दो ट्रांसपोर्टर है, दो मॉलिक्यूल ट्रांसपोर्ट होगा ना। इसी इतने ही बड़े में इस तरह से मैंने अरेंज कर दिया, ओके। अब बताओ, इमेजिन करो इसमें क्या होगा, इसमें बहुत सारा ट्रांसपोर्टर होगा। मान लो अब ऐसा हो गया, ये सिलिया बना दिया मेम्ब्रेन का, मेम्ब्रेन का सरफेस एरिया क्या हो गया, बढ़ गया। अब इसको अगर मेम्ब्रेन को खोलो तो आपको इतना बड़ा मेम्ब्रेन दिखेगा, यहाँ पे भी ट्रांसपोर्टर, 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 हर जगह ट्रांसपोर्टर। तो, तो अल्टीमेटली इसने क्या किया, increases the surface area for, increases the surface area for, increases the surface area for the absorption. समझ में आया? समझ में आया? आगे बढ़े हम लोग, चलें आगे बढ़ते हैं। नाउ कुछ आपको मैं डायग्राम दिखा देता हूं, फिर मैं ये ग्लोमेरुलस का स्ट्रक्चर जो है इसका डिटेल आपको मैं बताऊंगा किस चैप्टर में, अभी जब मैं आपको मैकेनिज्म ऑफ यूरिन फॉर्मेशन पढ़ाऊंगा तब। ओके, चलें कुछ डायग्राम्स आपको दिखा देता हूं। ये आप जो स्ट्रक्चर देख रहे हो स्टूडेंट्स क्या है, ये ग्लोमेरुलस है, आपको ऑलरेडी ये दिखा चुका हूं। ये क्या है, अफरेंट आर्टरियोल, ये इफरेंट आर्टरियोल, और ये डिवाइड करके बना रहा है क्या, ग्लोमेरुलस। और ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हो बॉमेंस कैप्सूल। चलें ये डायग्राम जरा आप देखिए। यस अगेन आप देख रहे हो क्या है, ये अफरेंट है, ये इफरेंट है, क्योंकि ये मोटा है, ये पतला है। ओके, समझ में आया। और ये जो है आप पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज देख रहे हो, और ये स्ट्रक्चर जो देख रहे हो स्टूडेंट्स, ये, ये आपका हो जाएगा क्या, वासा रेक्टा, वासा रेक्टा। और ये आप देख रहे हो क्या है, ये लूप ऑफ हेनले, और ये क्या है स्टूडेंट्स, कलेक्टिंग डक्ट। ये बहुत सारे नेफ्रॉन्स का कनेक्शन दिख रहा है आपको। यस, ये बहुत सारे नेफ्रॉन का कनेक्शन दिख रहा है, ठीक है। Now students आप एक चीज को ध्यान में रखिएगा, अगेन एक और डायग्राम आपको दिखाता हूं मैं, ये डायग्राम आप देखो। ओके, जरा एक चीज आप ध्यान दीजिएगा, ये यहाँ से मैं एक लाइन टान रहा हूँ, ओके, यस, एक लाइन मैंने ऐसे बनाया, अब दिख रहा होगा, यस, ऐसे मैंने एक लाइन बना दिया यहाँ पे। तो ये स्ट्रक्चर, इसके ऊपर वाला स्ट्रक्चर जो है वो कॉर्टेक्स ऑफ किडनी में प्रेजेंट होता है, कॉर्टेक्स में प्रेजेंट होता है, और उसके नीचे वाला एरिया जो है मेडुला में प्रेजेंट होता है। ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो पूछेगा पीसीटी भाई साहब कहाँ प्रेजेंट रहता है, कॉर्टेक्स में। ग्लोमेरुलस कहाँ प्रेजेंट रहता है, कॉर्टेक्स में। डीसीटी कहाँ प्रेजेंट रहता है, कॉर्टेक्स में। लूप ऑफ हेनले कहाँ प्रेजेंट होता है जी, मेडुला में। कलेक्टिंग डक्ट कहाँ प्रेजेंट होता है, दोनों में, both cortex plus medulla, medulla दोनों में प्रेजेंट होता है। यस, क्या होता है, कॉर्टेक्स और मेडुला दोनों में प्रेजेंट होता है। समझ में आया? चलिए हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। Okay, so student, depending upon the, depending upon the, depending upon the length of loop of Henle, depending upon the length of the loop of Henle, जो होता है नेफ्रॉन दो टाइप्स का होता है। Yes, depending upon the length of the loop of Henle, depending upon the length of the loop of Henle, depending upon length of loop of, depending upon the length of the loop of Henle, depending upon the length of the loop of Henle, depending upon the length of the loop of Henle, ये दो टाइप का होता है। क्या? नेफ्रॉन। ओके, एक को हम लोग बोलते हैं yes cortical nephron, cortical nephron, और एक को हम लोग बोलते हैं juxta medullary nephron, juxta medullary nephron. एक को हम लोग बोलते हैं यस कॉर्टिकल नेफ्रॉन और एक को हम लोग बोलते हैं juxta medullary nephron. Yes, cortical nephron and juxta medullary nephron. Again ये हमने डिवाइड कर दिया इसको, cortical nephron and juxta medullary nephron. एक चीज आप इसको देखिए, एक चीज आपको देखिए इसको, कॉर्टिकल नेफ्रॉन जो होता है मेजर पोर्शन होता है, अबाउट 85% किडनी में यही होता है, और ये सिर्फ, ये सिर्फ 15% होता है। Okay, it has short loop of Henle. Yes, इसके पास शॉर्ट लूप ऑफ हेनले होता है। इसका जो होता है लॉन्ग लूप ऑफ हेनले होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, long loop of Henle. Okay, now इसका मेनली यूरिन फॉर्मेशन काम होता है, urine formation, that means blood का फिल्ट्रेशन। लेकिन इसका जो मेन काम होता है, इसका जो मेन काम होता है यस यूरिन कंसंट्रेशन, यूरिन को गाढ़ा करता है, यूरिन concentrating action. ये जो तीन आपको डिफरेंस पढ़ाया, ये तीन का तीन, सॉरी चार का चार क्वेश्चन है। कॉर्टिकल नेफ्रॉन, जक्स्टामेडुलरी नेफ्रॉन, ठीक है, 85%, 15% किडनी में। ये शॉर्ट लूप ऑफ हेनले होता है, इसका लॉन्ग लूप ऑफ हेनले होता है, और यूरिन फॉर्मेशन और इसका यूरिन कंसंट्रेशन मैकेनिज्म होता है। जरा एक चीज आप देखिए, जरा एक चीज आप देखिए, अगर मैं एक रीनल पिरामिड बाहर निकालूं, मान लीजिए ये एक रीनल पिरामिड है, ओके, तो कॉर्टिकल नेफ्रॉन आपको कैसा दिखेगा? यस, मान लीजिए ये कॉर्टिकल नेफ्रॉन का, यस, ये कॉर्टिकल नेफ्रॉन हो गया आपका। नाउ अब यहीं पे मैं बनाऊं जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन, ये ग्लोमेरुलस मान लो, ये बोमेन्स कैप्सूल मान लो, और ये इसका ऐसे, ये इसका लूप ऑफ हेनले होगा। समझ में आया? और फिर आके इसी में आके ओपन हो गया, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर जो है आपका, यस, कॉर्टिकल नेफ्रॉन है, ये आपका क्या हो गया, juxta medullary nephron has long loop of Henle and has the function of concentrating urine mechanism. ठीक है, समझ में आया? एक बार फिर से पढ़ लीजिए टाइप्स ऑफ नेफ्रॉन। दो टाइप्स के नेफ्रॉन होते हैं, कॉर्टिकल नेफ्रॉन जो कि 85% होता है, यस, और एक जक्स्टा मेडुलरी जो कि सिर्फ और सिर्फ 15% होता है। ओके, कॉर्टिकल का शॉर्ट लूप ऑफ हेनले होता है, उसका लॉन्ग लूप ऑफ हेनले होता है, इसका यूरिन फॉर्मेशन होता है, उसका काम होता है urine concentrating mechanism, urine concentrating mechanism. Okay, चले इसके आगे हम लोग पढ़ते हैं, yes, mechanism of urine formation.